हेलो गाइज नमस्ते मैं सोबजा गुड़ी देव भूमी हरी दुआर से और स्वागत करते हूँ आप सभी का आज की अपने इस नए ब्लोग में तो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करते हूँ कि सब ठीक हूँगे और हम सब भी ठीक हैं तो चलो शुरू करते हैं आज का न ब्लोग तो आज की दिन जड़े दिखाते हैं आपको मैंने विरत रखा है धर में सब को अन्हानद होना हो चुका है तो अब मातारानी की अस्थाफना करते हैं और दिखाते हैं आपको आगे तो अब कर हम यहां पर कलस अस्थाफना और कलस अस्थाफना करेंगी हमारी घर क कन्या हमारी किर्या नार होके तयार हो चुकी है अब पिरे के हाथ आसे में कलास के अस्थाबना कर वाएंगे तो हमारी कन्या कर रही है पे पूजा कलास तयार अब इसके उपर नार जल रखूं जाम डालने चाम डाल दिया हुआ है है अब ते पिसमें तुपी रखो ऐसे यहां पर यहां पर रखना है आराम से थोड़ा आ गया वस यह कर दी हमारी तो पिरिया ने कलस अस्थाब ना जे माता दी आज अब आज अब आज हमने पूजा कर लिए और आप पूजा करके सबसे पहले चाई बना दितब चाई पीते हैं घर में परत रखें सभी ने तब चाई पीते हैं देखते हैं उसके बाद पिरे यहां पर बैख चुके अब जाड़े की तुमड़ी जुरा चमट परे बटक तो बहुत बार्इस अज बार्इस नहीं है तो तीरे अभी सबी फरूर्स लेंगे तेले खिरम में फरूर्स आगे और सब्सेंगे सभी लोग सब्सक्णाईन चलते हैं जिन्दे लेहां के लिए दिखा कॉन सा है? जैस्री राम वीर बजरन जबली है परिंच के पास कॉन सा है? वहां कहा लगा परिंच? इतर लगाओ, इतर लगाओ आज़ो और आज तो दूप खिल रखिये बाकि कल तो इतनी बारी शोरी थी, बहुत ज्यादा तो ये देखें, बचों ने जन्दा लगा दिया एक तो यहां पर और एक उपर पिरिंच दिखा लगा दिया पिरिंच उपर है, पिरिंच अभी लगा रहा है नीचे आ चुके है नंदी महाराज आपको भी करवाते हैं नंदी महाराज के दर्षन तो आज गली में ही आ रहें हैं, और वो overezeत llenकुम को पूछीयो को बताते हैं, अगर आपने बारे में कुछ पूछ नहों तो बताते हैं, हां जब में आ रहे हैं तो यह नंदी महाराज आ गए और यह नंदी महाराज भवी से भी बताते हैं कि प्रिंस ने उदर लेरा दिया तो यह कैसा ही तो है सभी लोग आ रखने छत में दादी को लग गई धूप दादी बैठवी छाओं में जो आरे टेंगे में लगा रहा है तो थोड़ देर अबने धूप से की अच्छे अच्छे नीच्छे लोगों ने चल्डेप लगा है तो अब ठाना बनाते हूं पर देलिए इसका नाम जानते हैं इसका नाम बोलते हैं सिंगोर और यह मूली जो होती है उसमें निकलते हैं सिंगोर होते हैं सिंगोर की सब्जी अररर की डाल यह को खाने पीना हो चुका है और पिर्या ने निकाए थो पिर्या के लिए मैंने बनाना सीक भी बनाए था उसके बाद आलोभी बनाए तो फिरिया ने विखा ली और आप जाई पिरिया ट्यूूशन तो मैं पिरिया को ट्यूशन छोड़के आती हूं बस उसकी बाद मिलते हैं सिर्दा साम को तो गाइज टाइम हो चुका साम का और यहां पर बनारी में साम की चाई यहां पर मेरी चाई बन रही है और मुझे ना सरदर दोरब बहुत तेज मंदर बहुत जादा तो पता नहीं क्यों हो रहा है और अभी तो दवाइबिंग ले सक अब ब्रत रखा है साम कोई दवाए लोग अभी टाइम पास तो कर नहीं है जैसे तैसे देखने हैं मिलते हैं बाद में तो गाइस टाइम हो चुका साम का और अभी जारी में हम लोग यहां पर बीप और जुलित करेंगे और आर्टी भी गाएंगे दब यहां पर टावर के बीप पास में हमारे घर के पास में हैं तो सबी लोग जारें वाल्ड के सबी जितने भी हैं तो मैं भी जारी हूं और वहां पर देखेंगे क्या क्या होता है दिखाते हैं आपको भी ज़ते हैं किसे ने दिये घर से लागे के विलागे जाला से हम सबी लोग रगते हैं न सब्सक्राइब किसे ने दिये घर से लोग रागे के विलागे जाला से जाला से दों दरता पदे हैं ओ तर्मांगल मांगल में सिर्वात शाजिए पहला नवरात्रा है सब बीजी है सब के व्रत है जाके पुजा भी करनी है व्रत भी खोलने है तो सभी का बहुत बहुत दन्यवार आज के इस बीजी शेटल में से आपने तोड़ा समय निकाला और सबने मिलका तो यहां पे दीपरजली को बोचुका है अलो पुजा अलो पुजा रहे हैं अलो पुजा रहे हैं अब दीपरजलीद को तो अब घर में भी पूजा करते हैं तो दिखाते हैं आपको आगे तो गाइस मैंने भोग बना दिया है और अब आति हमें तो करते हैं पुजा पुलो चस्य खांगा को पना तर्व हैं जाट आख वोल रहे से जोने हैं क्वेडिन भारा दार हैं जाट वह नहीं करता है पूजा कर लिये और आरती भी हमारी हो चुकी है तो आप परसाद ग्राण काते हैं उसके बाद पिरेने ले लिया अब बनाती हूं रात का खाना तो उससे पहले मैं आज का ये ब्लॉग यहीं पर समाप्त करती हूं उमीद करती हूं कि आप लोगों को हमारा आज का ब्लॉग पसंद आए पसंद आए तो लाइक करना कमेंट करना सेयर करना सुस्क्राइब जरूर करना मिलते हैं कल एक नए ब् बाई!